सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। आप लोगों के प्यार और दुआ से हम लोग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो जैसा कि देख रहे हैं फिलहाल निशा खड़ा नहीं क्योंकि हम अकेले ही शूट कर रहे हैं। निशा भी गए हुए हैं मार्केट को शॉपिंग करने के लिए और आगे के पार्ट में निशा डेफिनेटली साथ रहेगी, ये पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि जैसा कि मैं आगे का वीडियो में इंट्रो में फिलहाल अकेला हूँ, बस तुरंत वो आ रही है, तो सोचे चलो आगे का पार्ट मैं ही शूट कर लेता हूँ। तो जैसा कि आपने पुराने पिछले वीडियो में देख ही लिया था कि क्या हुआ था चर्चा की, वही दो मतलब Press Reporter जो भी थे, मतलब गलत तो बहुत ज़्यादा किया उन, क्या बोलूँ पागलों को, मतलब उनकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हुआ। शाम में ये डिसीजन हो गया था कि मतलब अब जब तक वो आए लड़की आती नहीं तब तक कोई भी ऐसा रिस-, रिस्पॉन्स नहीं किया जाएगा, कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लिया जाएगा जब तक निशा नहीं आती। अब भाई तेरा कुछ नहीं हो सकता है, सीधा बोल दिया उसने कि जो भी होगा अब उसके गवाही पे, चाहे वीडियो कॉल करे, ऑडियो कॉल करे, थाना से करे, कहीं से करे, कोई वैल्यू नहीं, उसका यहीं आना पड़ेगा। जो कि दिमाग दो रिपोर्ट Press Reporter ने घुमा दिया था। तो अब क्या कहूँ, कोई नहीं, अब आगे जो जो हुआ इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो इसी की वजह से वो दरोगा लोग भी सोच में पड़ गए कि हो सकता है नहीं, पर पता नहीं आगे का तो मैटर मैं जानता नहीं हूँ भाई। सब पहुँच का खेल है, सब दिमाग का खेल है, सब मेरे पे पड़ चुके थे कि भाई इसे बर्बाद करके रहना इस लड़के को। मतलब बहुत सारे हमारे दुश्मन बन रखे थे, क्योंकि कहा गया ना भाई कि दुश्मन बनाने के लिए आपको झगड़ा करना ज़रूरी नहीं है, आपका सफलता मात्र ही काफ़ी है, दुश्मन ऑटोमेटिकली आपको खैरात में मिलेंगे। वही बात था, मैं ग्रोथ पे था, बढ़िया पढ़ता लिखता था, अच्छा पढ़ा लिखा लड़का था। सब सोचा कि भाई इसके एजुकेशन पे दाग दिया जाए, क्योंकि इसके जो कनेक्शन में थे, इसके मतलब सिस्टर विस्टर का जो भी था, मतलब वो सब भी हमारे बहुत तगड़े लेवल के दुश्मन थे, हमसे सब जलते थे कि भाई ऐसे कैसे हो गया। बहुत कोई जलने वाला था कि इतनी खूबसूरत लड़की, इतना अच्छा लड़की कैसे इससे प्यार कर सकती है, मतलब बहुत कुछ लेकर के दिमाग घुमा दिए थे कि नहीं। तो बस दुश्मन हमारे पे बहुत कोई लगे हुए थे भाई, जिसको बताया नहीं जा सकता, बहुत दुश्मन है, मैं बताऊंगा तो और क्यों किसी को बताऊं, छोड़ो। बस जितना को मैंने लपेटा फ़िलहाल मेन मेन वही था। तो ऐसा ऐसा ही सीन हुआ। फिर दरोगा ने लाया एक फॉर्म, मैंने जबकि रिक्वेस्ट किया था उस टाइम उससे <clears throat> उन दोनों Press Reporter से छुड़ा दीजिए भैया, जो निशा तो कह ही रही, तो बोल रही हाँ हाँ अरे ऐसे कैसे छुड़ा दे <laughs> वो आएगी तभी ना होगा, यहाँ प्रोसेस होता है, ये होता है, वो होता है। जबकि थाना तक सारे प्रोसेस रुक सकते हैं, ठीक है भाई, थाना में चलता है कि भाई वहाँ तक देखा जाता है कि हाँ सही है या गलत, तभी ना केस को आगे भेजा जाएगा। पर उसने भिजवा दिया, अब क्या कहूँ छोड़िए। पर ऐसा ही कुछ हुआ, आगे मेरा केस गया, वहाँ लिखा पढ़े हुआ मेरा साइन वाइन लिया गया और डिसीजन ये लिया गया कि जब तक निशा नहीं आती है, निशा अगर के बयान नहीं देती है, तब तक आप सर छूट नहीं सकते, आपको फ़िलहाल के लिए जो है मंडल गारा भेजा जा रहा है, मतलब आपको सुधार गृह यानी जेल, सुन रहे हो ना, यानी कि जेल आपको भेजा जाएगा। तो वही डिसीजन हुआ कि आपको जेल भेजा जाएगा, जब तक निशा अगर के बयान ना दे दे तब तक आप अंदर रहोगे। निशा के बयान पे डिपेंड है, निशा अगर जो आपके पक्ष में बयान देती है तो आप छूट जाओगे, आपके पक्ष में नहीं देती है तो आप सड़ोगे, ऐसा कुछ। तो भाई यही सब हुआ। तो <clears throat> मतलब यही सब मेरे पे लिखा गया कि ऐसा ऐसा सीन है, पता नहीं क्या क्या धारा लगाया। तो धारा की चर्चा तो आगे करेंगे, ठीक है, कोई नहीं। तो सब रोने लगे हमारे घर वाले, मैं भी टूट गया भाई, थोड़ा थोड़ा लगता है, याद नहीं मैं रोया होऊंगा कि कैसे कर सकते हैं दो लोग, किसी की ज़िंदगी से खेल गया वो, समझो मतलब खुद को जज बूझा। पर हमारी ओर से शराप है भाई, कभी तुम ज़िंदगी में ग्रोथ मत करो, हम दुआ करते हैं, भले ही तुम कितना ही अच्छा क्यों ना हो, बहुत ही गलत है इंसान ये, किसी लड़के की ज़िंदगी को नहीं समझे, किसी की इमोशंस को नहीं समझे भाई। भावनाओं याद आ रही है वो वक्त, मतलब क्या था, क्या दर्द था भाई, कि उसकी वजह से क्या लिखा गया कि अब जब तक निशा आकर के बयान नहीं देती, इसकी बयान का कोई वैल्यू नहीं दिया जाएगा। सोचो भाई, दिल्ली से सडनली तो आधा घंटा में एक घंटा मान नहीं सकती है, और हमारा रुका हुआ चौबीस घंटा हो गया था वहाँ पे, तो भाई हमको तो ट्रांसफ़र करना ज़रूरी था जेल के लिए, या फिर यहीं से छोड़ा जाना था। <clears throat> पर यहाँ से तो छोड़े जाने का डिसीजन नहीं हुआ, क्योंकि भाई ये सब जज जो ठहरे, ये सब जज की वजह से दरोगा साहब का भी यही डिसीजन हुआ कि ठीक है इसको आगे भेजा जाए। तो आए दो बूढ़े बूढ़े अंकल जी मेरे को हथकड़ी लगाने के लिए, ऐसे मतलब उस टाइम पहले रोने धोने का सीन बताता हूँ। रोया धोया बहुत ज़्यादा हुआ, रोना धोना, मतलब भाई क्या बताऊँ आपको, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुआ कि ऐसे कैसे हो सकता है। हमारे घर वाले रोने लगे, मम्मी मेरी इसके पापा जाकर रिक्वेस्ट किए हैं, तो इसके पापा बोले हम क्या कर सकते हैं, आप बताइए, हमारा जितना था तो हम कह ही रहे थे। कहीं ना कहीं इसके पापा का भी फिर दिमाग घुमा दिया था उसने कि ये छोटे जात का लड़का ऐसे कैसे हो सकता है, <clears throat> ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। जबकि मेरे को जो सड़वा रहा था ना, चाह रहा था जो जेल जाए, वो भी कोई ऊंचे जात का नहीं, वो भी एससी में ही आता है, ठीक है। पर पता नहीं कभी कभी उसे मतलब बड़े जात के साथ रह रहा था तो वो भी खुद को ऊंचा जात समझ लिया। अभी देखो थोड़ा सा जाति को लेकर के बोल रहा हूँ, क्योंकि वो भी वही है जो मैं हूँ, फिर भी फिर भी उसने ऐसा कुछ बोला। और बाकी कल्लू के बारे में तो नहीं पता है, मैं भी वो भी यही हो, शकल से तो लग रहा था कि कल्लू इसी शकल वकल पे क्या रखा है कास्ट वास्ट, ऐसा कोई बात नहीं। थोड़ा सा बुरा लग रहा है उसको लपेट रहा हूँ, बाकी तो चर्चा करते ही है। तो उस कल्लू की वजह से हुआ जो खुद को डाउन बूझता था, क्या कहूँ, उसका बात करने का लैंग्वेज ऐसा था भाई, उस कल्लू का स्पेशली, जो मेरे घर के पास के थे, जेन्युइन बात कर रहे थे, ऐसा नहीं है, बात सही था उनका, मतलब बात करने का तरीका, बाकी गलत तो उन्होंने भी किया मेरे साथ। पर ये जो कल्लू था ना, ये कल्लू इसके घर के पास का है, वो कल्लू गधे काला सा लड़का, तो फिर उसका बात करने का भी तरीका नहीं था, रे रे करके बात कर रहा है, रे हीरो बने ही रहे, मतलब लगा नहीं पैसे से ये एक Press Reporter होंगे, ये तो खुद को डाउन कर रहे। Press Reporter का काम होता है पूछताछ करना कि आपने क्यों किया, ऐसे क्यों किया, पर वो कह रहा है रे तू काहे कर नहीं रहे, डाउन बने ही रहे, मतलब थोड़ा सा भाषा सही नहीं था। पर बोले कोई नहीं बेटा, अभी तो कैद हैं, कोई नहीं, मौका मिलेगा कभी तुझे बताएंगे। उस टाइम पहले से तो कभी इससे भेंट नहीं हुआ था, कभी होता मुलाकात तो बताते हम है क्या, जब यहाँ तक पहुँचे हैं तो कुछ बात होगा तभी, पर उस टाइम तो कुछ नहीं हुआ। फिर रोना धोना हुआ ख़त्म, बहुत ज़्यादा ख़त्म क्या हुआ, रोना धोना तो चल ही रहा था। फिर आए मेरे को दो गार्ड आए, मतलब दो बूढ़े बूढ़े थे। चलिए उनकी वीडियो यहाँ मैं प्ले करता हूँ, निशा को ढकता हूँ या खुद को पूरे ढक देता हूँ।
भेजा गया न्यायालय। पुलिस के मोबाइल टावर के लोकेशन के आधार पर नगर परिषद के वार्ड नंबर सत्रह निवासी नवल बसफोड़ के बेटा राहुल कुमार को गिरफ्तार कर न्यायालय हिरासत भेज दिया गया। लड़की को भगाने के आरोप था, थाने लाया गया। पुलिस ने बताया कि लड़की को भगाने के लिए द्वारा थाने में राहुल के कुमार के नाम पर लिखित आवेदन दिया गया था। यह लड़की के पिता के द्वारा लिखित आवेदन देकर थाने में दिया गया था, जिसे देखते हुए पुलिस तत्काल कार्रवाई करते हुए उसे मंगलवार को पकड़कर न्यायालय हिरासत भेज दिया गया। बताया जाता है कि रविवार को नगर परिषद क्षेत्र के एक लड़की अपने घर से भाग जाने के बाद पिता ने लड़के के विरुद्ध थाने में लिखित आवेदन दिया था, जिसके तत्काल कार्रवाई करते हुए लड़के को पकड़कर मंगलवार को न्यायालय हिरासत भेज दिया गया। पुलिस के द्वारा लड़की को भगा।
तो ये वीडियो को जैसा कि आपने देखा होगा, क्या इस वीडियो में मैं सुन रहे हो ना इस बात को क्या कहा जा रहा है कि टावर के लोकेशन से पकड़ा गया लड़का, ऐसे वैसे किया गया लड़का। वो वीडियो बनाने वाला वही काला रिपोर्टर, नाम शो हो रहा होगा उसके चैनल का नाम जो भी है, ठीक है, नाम वाम में क्या, संजू था Press Reporter, ठीक है, वही था। तो वही बोल रहा था कि टावर के लोकेशन से पकड़ा गया ये राहुल कुमार नाम का लड़का, फलन फलन का बाप का, फलन बाप का बेटा, मतलब इसके पापा का नाम ये है, टावर के लोकेशन से पकड़ा गया, पुलिसकर्मियों ने पकड़ा। भाई कोई लोकेशन से मेरे को नहीं पकड़ा गया था। अब देखो रियलिटी कुछ हिसुआ वाले भी देखते होगे तो जान लो भाई, रियलिटी ये बता रहा हूँ, किसी ने मेरे को कोई लोकेशन से कुछ भी नहीं पकड़ा भाई। अगर जो मैं भागता लेकर के तो इतना बड़ा इक्वल टू चूतिया मैं तो था नहीं कि मैं अपने लिए मैं दिमाग नहीं लगाता। तो हाँ हिसुआ वाले देख लो, मतलब बताना चाहता हूँ मैं इतना बेवकूफ़ तो था नहीं कि इजीली किसी को पकड़ लिया जा भाई, पर मेरे को पकड़ने में हाथ था, क्या था मेरा गलती कि मुझे लगा कि मेरे साथ कुछ गलत होगा नहीं, क्योंकि भाई मैंने ऐसा कुछ गलत नहीं किया, ना ही मुझे ऐसा कोई सलाहकार था देने वाला कि भाई तुझे निकल जाना सही होगा या गलत होगा। तो मुझे लगा भाई मेरी कोई ऐसा कुछ गलती है ही नहीं जिसकी वजह से मुझे दिक्कत हो सकती है, तो इसीलिए मैं घर में रह गया था, क्योंकि भाई निशा खुद भागी थी, मैं तो इसमें था नहीं। पर अब जाना हूँ ना कि जब लड़की भागती है भाई आप भी पकड़े जाओगे, आप गलती करो या ना करो आप भी धरे जाओगे, अब ना जाना हूँ, पर पहले ही नहीं जानता था, तो ऐसा ही कुछ हुआ था। पर इस रिपोर्ट में क्या कहा गया, सारी बातें जो जो ये बोला बिल्कुल झूठ है, ना ही टावर के लोकेशन से ना ही कुछ, भाई डायरेक्ट आया पुलिस हमारा ग्रोथ करने के लिए।
वो तो सिर्फ अपने चैनल का वो करते हैं ग्रोथ करवाने के लिए कि हम इतना जानकारी निकालें, Press Reporter के नाते हम इतना सब कुछ खोज जानबीन किए हैं, खुद को वो ग्रोथ करना चाह रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे हैं कि खुद के ग्रोथ के चक्कर में किसी लड़के की ज़िंदगी किसी के भविष्य को हम खराब कर रहे हैं।
हाँ हाँ। किसी के भविष्य की चिंता ना करते हुए भाई सोचो भाई हमारी फ्यूचर है, वो तो बुढ़ऊ जी लिया जो ज़िंदगी जीना था। वो क्या कह रहा था मेरी मम्मी को, हमारा ऐसा बेटा होता हम गोली मार देते। पहले चूतिया तो खुद को सुधार ले, तू कितना आरामी होगा अपने टाइम में, पहले खुद को गोली मारनी चाहिए।
मतलब कोई किसी से प्यार करना क्या गुनाह है क्या? किसी को गोली मार देगा किसी का? तुम्हारे ही खानदान में तो कोई होगा ही होगा प्यार करने वाला, तो उसको गोली मार दो पहले।
ये कह रहा मेरी मम्मी को कि बस भाई जानता हूँ हर किसी के बारे में कौन क्या है। मेरी मम्मी क्या कह रहा था, इसको तो गोली मार देना चाहिए था। मतलब क्या गजब का ये बात कह रहा है। अब कैसे इसको मतलब Press Reporter माना जाए, तो जज वाला फैसला दे रहा, जज बन गया भाई ये तो। तो वो जितना भी बात बोला सारी बातें बिल्कुल झूठ है। आज नहीं तो कल ये वीडियो वायरल होगी, या जब वायरल होगी सबको पता लगेगा कि रियलिटी क्या है। हिसुआ वाले अगर जो कभी देखोगे तो जान लो वो एक नंबर का फ्रॉड बोला है, बिल्कुल झूठ बोला है किसी लड़के के बारे में। सारी सच्चाई अभी बोलना ज़रूरी है, अभी उसको लपेटना और ज़रूरी है। जो भी बोला बिल्कुल झूठ बोला भाई, बहुत ज़्यादा बुरा लगा इस बात से, आंसू आ जाते हैं यार भाई कि कितना झूठ झूठ बोल दिया। पेपर में मेरा न्यूज़ छापा गया भाई, पेपर में आ गया भाई का न्यूज़, राहुल ने ऐसा ऐसा कांड किया। लड़की का कोई डिटेल नहीं, कौन लड़की है, इसके बाप का क्या नाम है, कुछ भी नहीं, सिर्फ लड़का। चलो कोई नहीं, फॉर the privacy आपने वो रखा ठीक है, पर उस टाइम बुरा लगा था उस प्राइवेसी से भी। अभी मानता हूँ कि प्राइवेसी के तौर पे ठीक था, पर अभी उस टाइम बुरा लगा था कि आपने बताया या नहीं बताया कि लड़की कौन थी। न्यूज़ में भी बोला, पर क्या पूरा हिसुआ नहीं जानता था कि राहुल भाई की गर्लफ्रेंड कौन थी? पूरा हिसुआ जानता था,
हर कोई, हर एक इंसान जानता था हमारे बारे में।
हाँ कोई जानता था कि इसकी गर्लफ्रेंड कौन है, ठीक है, सब कोई जानता था। पब्लिक ऐप पे मेरा वीडियो जब डाला गया ना तो 200 प्लस व्यूज़ गया था, 200K। जब मैंने रिसेंटली एक बार देखा था तो 264K था उस टाइम मैं व्यू देखा। तो बिल्कुल सारा जो भी बात बोला झूठ, अपना टीआरपी बढ़ाने के लिए किसी लड़के के बारे में। हमारे घर वाले रोते थे ये वीडियो देख करके कि किसी कैसे कैसे झूठ ये बोल रहा है ये Press Reporter, पर क्या कर सकते थे, उस टाइम मजबूर थे। हमारे घर वाले बहुत ज़्यादा रोए भाई, बहुत ज़्यादा। पहले यही बात बताता हूँ कि झूठ झूठ जो भी बोला बहुत ज़्यादा झूठ, एकदम बिल्कुल वाहियात रिपोर्टिंग जो बोला जाए, बिल्कुल गलत बोला, बिल्कुल महा गलत बोला। दुआ करते भगवान और काला उसे करते ना, पेंटिंग से भी ज़्यादा काला लगता है, और काला दुनिया का डार्केस्ट कलर उसका बना देना, थोड़ा मुझे गौर कर देना उसे, लेकिन डार्केस्ट कलर में रखना, ठीक है। भगवान जी thank you, आपने उसका कलर इसी सोच करके दिया है, क्योंकि उसका विचार काला, इसके लिए उसका कलर भी हो गया काला, है कि नहीं निशा?
हाँ।
विचार भाई तेरा काला, इसलिए तू काला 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 काला। तेरे को बोलने में भी बुरा नहीं लगता है। गलत रिपोर्टिंग किया था भाई तूने, बहुत ज़्यादा गलत सलत जो भी बोलना था बोला बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से भाई सोचा नहीं कि किसी पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा।
यहाँ पे कितना जोर पड़ेगा, कैसा लड़का सोचेगा, क्या ख्याल आएगा मन में।
इसकी उम्र ही क्या है, वही है जेल सजा काटने की।
वो एज नहीं थी उस टाइम भाई, अब चलो जेनुअन एज में हूँ, अब थम सकता हूँ, पर उस उम्र में आपने जेल का दर्शन करवाया तुमने कल्लू, जो कि सही नहीं था। कल को आकर के कल्लू मेरे को देगा धमकी, मैं भी घर पे आकर के डॉनगिरी दिखावे। देखो अभी बता रहा हूँ, कल को आएगा कल्लू धमकी देने के लिए, रे रे आ जाना उस दिन तेरे को बताता हूँ, ठीक है। आ जाइयो, ये नहीं छुपा छुपा काम करना, जो भी काम हो सामना सामने आकर के जो भी होगा कर लियो, ठीक है। मैं अभी रिपोर्टिंग करता हूँ, तू भी करियो। ये रिपोर्टिंग थोड़ी है, ये पर्सनल में ले लिया, किसी के मैटर को ये पर्सनल ले लिया। मैं तो इसके जो न्यूज़ वाले थे पता नहीं क्या, हम तो पूछेंगे जो भी है उनसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ इसको सस्पेंड कर दीजिए, सही नहीं है, किसी की ज़िंदगी बर्बाद करता है, इसमें आप कैसे ग्रोथ होगा। हम खुद आपके चैनल को अब स्ट्राइक देंगे सर, हम खुद देंगे स्ट्राइक, क्योंकि गलत है, ये गलत बोला था इसने टावर के लोकेशन से। भाई कोई लोकेशन नहीं, हम तो वीडियो में बताया ना, सुबह हुआ घर आए, घर से ले गए मेरे को, सब तो जान रहा था राहुल घर आया हुआ, राहुल का घर यही है, हाँ यही है। अब मेरा नंबर तो बनता, कैसे आप टावर के लोकेशन से पता कर लेंगे भाई। हमारा नंबर तो गया में ही जाके बंद हो गया था, फिर हमारा टावर का लोकेशन गया से जाके पकड़े हो, हम तो घर से आकर निकले हैं भाई, घर में आकर के ले गए।
फ्रॉड है ये प्रेस।
बहुत ज़्यादा गलत बोला भाई तुमने, देखो बुरा लग रहा है, ये भी बोल, बहुत ज़्यादा बुरा लगता है भाई, ओवर कितना दिमाग बोलो, कैसे इसे Press Reporter माना जाए भाई। बंदा गया में है, गया में इसका फ़ोन का लास्ट लोकेशन ख़त्म हुआ और ये घर का बता रहा है, टावर का लोकेशन से पकड़ा गया, वार्ड नंबर सत्रह का फलन का बेटा राहुल कुमार को पकड़ा गया लड़की के ऐसे वैसे में, जो मन में आया सो बोल दिया। कैसे रिपोर्टर, वो गधे हो यार भाई, गधे वहाँ छूती है। कोई नहीं, जो भी हुआ उसके बाद रोना धोना हो गया चालू बहुत ज़्यादा घर वालों का। मेरी मम्मी पैर में लटक गई यार दरोगा साहब के कि प्लीज़ Press Reporter के भी कि छुड़ा दीजिए हमारे बेटा को, आप ही लोग कुछ कर सकते हैं। तो पर छुड़ाया नहीं गया, बिल्कुल भी नहीं। फिर आए लॉकअप में ऐसे लगाए, फिर जो आगे का हुआ कहानी मेरे को कहाँ ले जाया गया, कितने दिन की मेरे के लिए सज़ा लिखा गया, सब कुछ डिटेल में चर्चा करेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि बीच बीच में कल्लू आ जाता है तो भटक जाता हूँ रास्ते से, तो चर्चा नेक्स्ट में करेंगे।
नेक्स्ट वीडियो में।
मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय दोस्तों। प्लीज़ अगर जो ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, उस कल्लू के लिए कमेंट प्यारा सा दे देना, और मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। तब
और प्लीज़ गाइस आप लोग हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा, क्योंकि आपके हमारे आप हमारे यूट्यूब फैमिली हो।
हाँ वीडियो में भी देख लीजिए, यही टी शर्ट पहने हुए भाई था, देख ही लिया आपने वीडियो में सेम मैचिंग कर रहा था।
ये टी शर्ट इसलिए अभी तक हम लोग रखे हैं क्योंकि हम लोग नहीं चाहते उस याद को मारना।
हम्म, ये टी शर्ट को इसीलिए मैंने ज़िंदा रखा था कि जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो ये बात का मैं चर्चा करूंगा इस टी शर्ट को दिखा करके कि यही था वो टी शर्ट जिसके लिए मेरे को अंदर भेजा गया था। तो मतलब जो पहन करके मैं गया था वो लुक आज तक इस टी शर्ट से बहुत ज़्यादा प्यार हो गया इससे कि ये मेरे साथ झेल गया। उस टाइम नया लिया था, एक ही दिन पहना, दूसरा दिन में मैं अंदर चला गया। कोई नहीं, मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।
जय श्री राम।